हाय गाइस, मेरा नाम है साहिल खन्ना और आज के बिजनेस शुरू करते हैं। सबसे पहली न्यूज़ है भाई Layoffs की। बहुत ज़्यादा लोगों को निकाला जा रहा है। तो अभी रिसेंटली जो सुंदर पिचाई जी है Google के सी ई ओ, उन्होंने बताया कि हमने ले ऑफ किया है ताकि हम कंडीशंस को बेटर कर सके। हाल बहुत बुरा हो सकता था, उसको बचाने के लिए हमने ऐसा किया है। साथ में उन्होंने बोला है जो टॉप एग्जीक्यूटिव्स है उनकी भी सैलरियाँ काटी जाएगी। कौन जो जितना ज़्यादा ऊपर लेवल के ऊपर है उसको उतना ज़्यादा जो इंसेंटिव मिलता है, जो उसकी सैलरी मिलती है वो लिंक्ड होती है परफॉर्मेंस से। तो अगर कंपनी की परफॉर्मेंस नहीं होगी तो उनको उतना ही कम पैसा मिलेगा। साथ में एक बिलियनियर है क्रिस्टोफर जी, उन्होंने बोला सुंदर पिचाई को कि अपने स्टाफ को और ज़्यादा निकालो और सैलरी को और ज़्यादा काटो। कह रहे हैं कि भाई डेढ़ लाख एम्प्लॉयज़ को निकाल दो, ट्वेंटी परसेंट ऑफ और your staff निकाल दो और साथ में सैलरी कट भी करो। ये बेसिकली इन्वेस्टर भी रहते हैं Google के, तो उनका ये, ये पब्लिकली उन्होंने ऐसा बोला है। अगर हम उनकी सैलरी की बात करके चले ना तो उनकी salary one point five million pound थी। अगर हम उनकी सैलरी मान के चले तो भाई उनकी सैलरी देखो, ये एक दिन की है, ठीक है, <laughs> मंथली देखो, ईयरली देखो कितना पैसा कमा रहे हैं। तो उनको भी यही है, सिंपल से सुंदर पिचाई को भी बहुत अच्छा खासा पैसा मिला था। तो जितने भी ऊंची पोस्ट के लोग होते हैं उनको पैसा तो मिलता ही है, क्योंकि कॉम्पनसेशन उनका होता है कंपनी के प्रॉफिट से रिलेटेड। मतलब कंपनी इतना कमाएगी तो तुमको इतना मिलेगा। अगली खबर Crypto एक्सचेंज Gemini की है, वो भी दस परसेंट अपने स्टाफ को निकाल रही है रिपोर्ट्स के हिसाब से। मतलब ओवरऑल देखा जाए तो फायरिंग फायरिंग का ज़माना चल रहा है, बहुत ज़्यादा फायरिंग हो रही है। Ford की बात करके चलूँ तो वो भी थर्टी टू हंड्रेड एम्प्लॉयज़ को निकाल रही है यूरोप यूरोप के अंदर पूरे पूरे। बुरी खबर है यार ये सारी की सारी ना, और मुझे अच्छा भी नहीं लगता ये न्यूज़ कवर करते करते, पर क्या करूँ, मेजरली न्यूज़ आजकल यही आ रही है। और बाद के अंदर तभी मैं स्टार्टिंग के अंदर नेगेटिव रख देता हूँ, बाद में सिर्फ पॉजिटिव, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जब आप जाओ न्यूज़ देख के तो आपका माइंडसेट पॉजिटिव रहे। पहले मैं क्या करता था, पहले मैं लास्ट में नेगेटिव रखता था, पर फिर मेरे को एक बंदे की कमेंट छू गई, उसने बोला सर ये इसको आप स्टार्टिंग में रखा करो ना कि लास्ट में रखा करो। अगर मैं Kejriwal जी की बात करके चलूँ तो उन्होंने बोला सेंटर को कुछ स्टेप लेने चाहिए भाई, I T professionals की बहुत ज़्यादा नौकरियां गई है। मैंने कल वाली न्यूज़ के अंदर भी कवर करके आपको बताया था। अगर नवंबर दो हज़ार बाईस से देखें तो दो लाख से ज़्यादा I T workers की नौकरी जा चुकी है यू एस के अंदर, जिसमें से तीस से चालीस परसेंट इंडियंस है। बहुत बड़ा नंबर है ये। पर सेंटर क्या करेगा इसके ऊपर, ये देखने वाली बात है। क्या सेंटर I T company खोल देगा खुद की, पता नहीं। अगली खबर Zomato की है। तो दीपिंदर जी ने, जो कि Zomato के सी ई ओ है, उन्होंने बोला है कि हमारी आठ सौ Vacancies है मार्केट के अंदर, अप्लाई करो। ये मौसम है जहाँ पे निकाला जा रहा है लोगों को, ये कह रहे हैं आप हायरिंग करो। रीज़न क्या है, अभी कुछ टाइम पहले ही इन्होंने लोगों को निकाला था, तीन परसेंट के अराउंड अपनी वर्कफोर्स को खाली किया था उन्होंने। उसके साथ में अगर देखा जाए उनकी बहुत सारे जो टॉप मैनेजमेंट के लोग थे वो सबके सब छोड़ के गए। तो अब ये कह रहे कि भाई देखो क्या होता है क्या नहीं होता है। अगली खबर Jeff Bezos की है, तो Adani जी से आगे निकल गए हैं, थर्ड रिचेस्ट पर्सन बन गए हैं एक सौ इक्कीस बिलियन डॉलर की वेल्थ के साथ में। अगर मैं Jeff Bezos के स्पोक पर्सन की बात करके चलूँ तो उनका कहना है कि वॉशिंगटन पोस्ट नहीं बेचा जा रहा है। मैंने ही Business News में कवर किया था, रिपोर्ट्स आ रही है कि वो वॉशिंगटन पोस्ट बेच रहे हैं फुटबॉल टीम खरीदने के लिए, पर उनके स्पोक्स पर्सन ने क्लियर कर दिया है ये नहीं है, ऐसा नहीं हो रहा है। अगली खबर Elon Musk की है, तो वो ग्यारह बिलियन डॉलर रिचर हो गए दो दिन के अंदर। नवंबर दो हज़ार बाईस से ये सबसे बिगेस्ट उनकी लीप है, सही है। अगली खबर फिर से Elon Musk की है, उन्होंने बोला है कि वो स्पेसएक्स के शेयर्स बेच के भी टेस्ला को प्राइवेट ले जा सकते थे। बेसिकली क्या हो रहा है, Elon Musk पे केस किया गया है। उन्होंने मतलब पहले एक ट्वीट किया था जहाँ पे उन्होंने बोला था कि हम टेस्ला को प्राइवेट लेके जा रहे हैं, मैंने पैसे सिक्योर कर लिए, इसके चक्कर में शेयर्स बढ़े, बाद में नहीं हुआ, फिर वो बहुत कुछ हुआ। तो इन्वेस्टर्स का कहना है कि हमको लॉस हुआ इनकी चीज़ों के चक्कर में, इसके चक्कर में इनको कोर्ट में लेके गए। अब कोर्ट के अंदर अपनी प्रोसीडिंग रख रहे हैं कि भाई अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू रख रहे हैं। इससे पहले उन्होंने बोला था मैं कुछ भी बोलूँगा तो लोग मान लेंगे क्या, मैं ट्विटर पे कुछ भी डालूंगा लोग क्यों सच मान लेते हैं मेरी बातों को। <laughs> अब ये बोल रहे हैं कि नहीं ऐसा नहीं है, मेरे मैंने सही में सिक्योर कर लिया था, मेरे को लगा था जो मेरे पास स्पेसएक्स के शेयर है वो तो मैं बेच के इतना पैसा तो इकट्ठा कर ही लूँगा। <laughs> मैं कुछ नहीं बोलना चाहूँगा इसके ऊपर। <laughs> फिर उन्होंने बोला भाई चार सौ बीस डॉलर स्टॉक प्राइस जो हो गया है टेस्ला का वो बीस परसेंट प्रीमियम से ऊपर था, तो मेरे को कोई सेंस नहीं लगी प्राइवेट ले जाने में, इसलिए मैं लेके नहीं गया। <laughs> ठीक है, अगली खबर ट्विटर की है, तो ट्विटर के ऊपर केस कर दिया है उनके लैंडलॉर्ड्स ने, क्योंकि सैन फ्रांसिस्को ऑफिस का उन्होंने अभी तक रेंट नहीं दिया है, six point eight million dollar का रेंट नहीं दिया है अभी तक, बहुत बड़ी बात है। अगली खबर फाइव जी की है, तो जियो ने कहा है कि फिफ्टी मोर सिटीज़ के अंदर उन्होंने अपना फाइव जी लॉन्च कर दिया है। क्या आज फाइव जी यूज़ कर रहे हो या फिर नहीं कर रहे हो? मेरी वाइफ के फ़ोन में चल रहा है फाइव जी, आईफोन यूज़ कर रही है। मेरे पास में पिक्सल है, फाइव जी कंपनी ने निकाल रखा है, मतलब आना है, अपडेट में आना है, पर अभी तक आया नहीं है। फिर मेरे को पता लगा इसके अंदर बीटा अपडेट आता है, उसके अंदर बीटा अपडेट के अंदर फाइव जी निकाल दिया है। मैंने बीटी बीटा अपडेट किया, अभी भी जियो के अंदर मेरे पास फाइव जी नहीं आ रहा है। ऑफिस वाला फ़ोन है उसमें फाइव जी है, हमने जियो में पोर्ट कराया, फाइव जी नहीं आ रहा है। <laughs> भाई ये क्या चल रहा है? और ये कह रहे हैं हर जगह फाइव जी, और हम दिल्ली में रहते हैं। अगली खबर नाइका की है, तो नाइका के share prices seven point five percent बढ़ते हुए दिखाई दिए, दस वीक का सबसे हाईएस्ट गेन है उनका। अब ठीक है, पहले मैंने कल की न्यूज़ में ही घटा बताया था आपको कि वो घटे जा रहा है, घटे जा रहा है, घटे जा रहा है, घटे जा रहा है। ये खबर जैसी ही आई अचानक बढ़ गया। अगली खबर एक्सिस बैंक की है, तो उनका नेट प्रॉफिट बासठ परसेंट बढ़ा है quarter three of financial year twenty three के अंदर, पाँच हज़ार आठ सौ तिरपन करोड़ रुपया। अगर मैं मारुति सुजुकी की बात करके चलूँ तो उनका भी नेट प्रॉफिट एक सौ तीस परसेंट बढ़ा है, two three nine one point five crore rupees quarter three के अंदर।
बहुत अच्छा प्रॉफिट रिपोर्ट कर रहे हैं। हम यहाँ बातें कर रहे हैं रिसेशन आ रहा है भाई, लोगों को निकाला जा रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, और ये दबा के प्रॉफिट रिपोर्ट करे जा रहे हैं। अगर मैं होंडा की बात करके चलूँ तो उन्होंने एक नया डिवीजन बनाया है इलेक्ट्रिफिकेशन बिजनेस के लिए, मतलब इलेक्ट्रिक कार्स के ऊपर जो कंसंट्रेट होगा पूरा का पूरा। फ्यूचर इलेक्ट्रिक की तरफ जाना ही है, आज नहीं तो कल, तो देखते हैं क्या होता है। अगली खबर वोडाफोन आइडिया की है, तो उन्होंने अपनी जनवरी की इंस्टॉलमेंट ड्यूज जो इंडस को उनको देनी है उसके लिए वो डिफ़ॉल्ट कर गए हैं और ये बड़ी चीज़ है। रीज़न बीइंग मैं बहुत टाइम से इस बात को कवर कर रहा हूँ, शायद बैंकरप्ट हो सकता है वोडाफोन आइडिया, मतलब पॉसिबिलिटी नहीं है कुछ, बहुत बुरा हाल हो रखा है वोडाफोन आइडिया का। कंपनी लॉस पे लॉस रिपोर्ट करी जा रही है, उनके सब्सक्राइबर बेस घटे जा रहे हैं, कोई इनोवेशन आ नहीं रहा है, तो बढ़ेंगे कैसे, यही समझ में नहीं आ रहा है किसी को भी, मतलब मुझे तो नहीं आ रहा है, आपको आ रहा है तो जाओ वोडाफोन आइडिया को हेल्प करके आओ। अगली खबर गोल्ड प्राइसेस की है, तो भाई गोल्ड प्राइसेस इंडिया के अंदर रिकॉर्ड हाई छू गए, फिफ्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का मार्क छू गए। Uh, मैं गोल्ड वाला बंदा नहीं हूँ, मुझे गोल्ड पहनना अन्ना ज़्यादा पसंद नहीं है, ये बस एंगेजमेंट रिंग है और एक कड़ा वो शादी में पहनते हैं तो इसलिए पहन रखा है, पर मैं गोल्ड वाला बंदा नहीं हूँ। पर मैं आज सुबह अपनी वाइफ को बोल रहा हूँ यार एक चेन लेने का मन है मेरा, जैसे ही मैंने सोचा वैसे ही शेयर के प्राइस, गोल्ड के प्राइसेस बढ़ गए, पर कुछ फर्क नहीं पड़ता, जिनको लेना होता है वो ले लेते हैं। अगली खबर टाटा मोटर्स की है, तो भाई टाटा मोटर्स डीलिस्ट हो रहा है न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज से, इंडियन रेगुलेटरी के चक्कर में उनको ऐसा करना पड़ रहा है। बहुत बड़ी चीज़ है मेरे हिसाब से टाटा मोटर्स के लिए। मुझे तो लगता था भाई ये तो बड़ी चीज़ है, इन टाटा मोटर्स की तो इंडिया में इज्जत है, वो जो कहेगा भाई Government मान लेती है, उनको भी डीलिस्ट करना पड़ रहा है। अगली खबर पीयूष गोयल जी की है, तो उन्होंने बोला है कि सर्विस एक्सपोर्ट तीन सौ बिलियन डॉलर पहुंच जाएगा इस फिस्कल के अंदर। हम भी एक कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं इसके अंदर, हमारी एजेंसी भी दे रही है और एज अ यूट्यूब बात करके चले तो हम वो भी दे रहे हैं। अगली खबर Zomato की है, तो उन्होंने वो दस मिनट फूड डिलीवरी वाली सर्विस को अपनी ऐप पे टोटली बंद कर दिया है। ये बीटा रन करके देख रहे थे दिल्ली एन सी आर और बेंगलोर के अंदर, पर इन्होंने टोटली बंद कर दिया है। फिजिबल नहीं है ना, बहुत रूल तोड़ते भी है लोग। अगली खबर अशनीर ग्रोवर जी की है, तो उन्होंने बोला है कि मैंने कभी किसी को जो गलत कंडीशन चल रही है उसके चलते नहीं निकाला है। रीज़न बीइंग, मतलब आजकल सारी कंपनी वाले फायर कर रहे हैं, कह रहे हैं भाई इकोनॉमिक कंडीशन ख़राब है इसलिए हम निकाल रहे हैं। उन्होंने कहा कि भाई मैं हायर ही फूक फूक के करता था, निकालना होता तो जरूरत ही नहीं पड़ती थी। पर मेरा <laughs> मानना है कि भाई लॉस मेकिंग कंपनी थी, उसमें क्या निकालना क्या रखना क्या ऐसा, मुझे समझ में नहीं आती कहानी। जहाँ पे कंपनी हज़ारों करोड़ का लॉस रिपोर्ट कर रही है <laughs> वो क्या निकालेगी लोगों, क्या रखेगी, उसमें कोई बड़ी चीज़ नहीं होती है। इतनी कोई सैलरी आ नहीं जा रही है कि भाई और लॉस पहले ही है और लॉस रिपोर्ट कर लेंगे तो प्रॉब्लम क्या होगी। पर उनका ये कहना है कि अभी जो वो नई कंपनी बना रहे हैं उसके अंदर पचास लोगों की कैप है, इससे ऊपर आ नहीं सकते। मेरे को मज़ा आ गया ये वाली बात सुन के ना।
ऐसा चीज़ मैं भी करूँगा, मतलब अपनी कंपनी के अंदर ना हम भी ऐसा कुछ करने की कोशिश करेंगे कि एक कैप बना देंगे, बस बात ख़त्म, इससे ऊपर लोग आ ही नहीं सकते, बात ख़त्म, लोग क्यू में लगे हुए हैं, या फिर जो अभी करंट टीम होगी उनके पास भी वो रहेगा, कंपटीशन रहेगा काम करने का, है ना। कितनी तोड़ चीज़ हो सकती है, मतलब मेरे को ये स्ट्रैटेजी बहुत बढ़िया लगी। अगली खबर, यू एस ट्रेड बॉडी का कहना है कि इंडिया ज़्यादा एक्सपेंसिव है चाइना से बिजनेस करने के मामले में। अब ये टैक्स के बारे में बात चल रही है, सब्सिडीज़ के बारे में बात चल रही है, किसके बारे में चल रही है मुझे नहीं पता, क्योंकि मैं चाइना में बिजनेस नहीं कर चुका। पर हम इंपोर्ट करते हैं केमिकल, करते थे, मतलब मैं अपनी उसका पार्ट हूँ, पहले हम केमिकल इंपोर्ट करते थे, तो अब मुझे पता नहीं क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा। और इसी के साथ आज की Business News खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट बताना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड शब, अगर खुदा हाफिज़, गुड मॉर्निंग और फ्रॉम जब भी आप वीडियो देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।